हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय। ये हमारा सेकंड पार्ट है जिसमें हम लोग पैटर्न्स को ड्रॉ करेंगे और उसके लॉजिक को समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कल हमने इस पैटर्न के बारे में सीखा था, आज हम एक नए पैटर्न के बारे में सीखेंगे जिसमें मैं इसको रिवर्स करूंगा। ठीक है, जो मैंने एक पैटर्न कल बताया था और कल वाला वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको आप देख लीजिएगा। ठीक है, जिससे आपको काफ़ी अच्छी आपकी लॉजिक बिल्डिंग हो जाएगी और आपको एक लॉजिक फिर से समझ में आ जाएगा। ये वाला जो लेक्चर है वो आसानी से समझ में आ जाएगा। एक हम ये वाला पैटर्न बनाएंगे। सेकंड मैं क्या करूँगा, तो ये पैटर्न मैंने कल बता दिया, ये पैटर्न मैं आज बताऊंगा, ये पैटर्न मैं आज बताऊंगा। तो समझते हैं इसके पीछे का लॉजिक क्या है। ठीक है, किस तरह से इसको क्रिएट करेंगे और क्या इसके पीछे का लॉजिक होगा। तो देखिए, जो मुझे क्रिएट करना है वो इस तरह से क्रिएट करना है। यहाँ पर चार स्टार मैं यूज़र से वैल्यू डलवाऊंगा। ठीक है, अगर वो चार डालता है तो चार स्टार पहले मैं स्टार्टिंग में, फिर इस तरीके से तीन स्टार, फिर आपके दो स्टार, फिर एक स्टार। पहला पैटर्न तो मेरा ये रहेगा। इसके पीछे का जो लॉजिक है वो हम लोग क्रिएट करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, मैं इसको रो मान रहा हूँ, ये आपकी रोज हो गई, ठीक है, ये आपके कॉलम्स हो गए। ठीक है, तो हमें एक चीज़ यहाँ पर देखने को मिल रही है कि जो कॉलम है वो पहली रो में चार कॉलम है, दूसरी रो में तीन कॉलम है और फिर थर्ड रो में दो कॉलम है और यहाँ पर एक कॉलम है। ठीक है, देखिए रोज को मैं दो तरीके से प्रिंट करवा सकता हूँ। जैसे फॉर का लूप मैंने यहाँ पर लिखा, आई की वैल्यू मैंने वन से स्टार्ट करी, ठीक है, और मैं कब तक चला रहा हूँ, जब तक यूज़र की एन तक चला रहा हूँ। जैसे यूज़र ने चार रो डाली है, चार वैल्यू डाली रो की, तो मैं यहाँ चार तक चला रहा हूँ। मैं रो को यहाँ पर इंक्रीज कर रहा हूँ। ठीक है, अगर मैं यहाँ पर, ये हमारी रो होती है, अगर मैं इसके अंदर कोई कोड लिखता हूँ, ठीक है, अगर मैंने लिखा प्रिंट ए, ठीक है, ये लिखा, तो ये कितनी बार प्रिंट होगा, चार बार। सिंपल सी बात है, सिंपल सा अभी तक फॉर लूप पढ़ चुके हैं। अगर मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पर चेंज कर दूँ तो आप मुझको बताइए इस केस में क्या होगा। अगर मैं इसको वन से ना लेकर स्टार्ट कर दूँ एन से, जो यूज़र डालेगा, और यूज़र ने वैल्यू कितनी डाली है, एन की वैल्यू चार है, इसकी वैल्यू एन से लेकर इसकी वैल्यू मैं क्या कर दूँ, कब तक चलाऊँ, जब तक ये आपका बड़ा हो, इक्वल टू हो वन के, और फिर आई की वैल्यू घटा दूँ, इस प्रिंट कराऊँ ए को, तो ए कितनी बार प्रिंट होगा, चार बार। ये आपको समझ में आ गया, सिंपल है। अब देखिए मैं रो के साथ भी यही करने वाला हूँ, चाहे मैं रो की वैल्यू वन से स्टार्ट होके एन तक ले जाऊं या एन से घटा के वन तक लेके जाऊं, नंबर ऑफ टाइम्स रो कितनी प्रिंट होंगी, एन टाइम्स।
एन टाइम्स हमारी रो आएंगी, इस केस में भी एन टाइम्स आएंगी, ठीक है। तो वही चीज़ करने वाला हूँ। अगर यूज़र चार बार डालता है, अगर मैं एक से लेकर चार तक जाऊँ या चार से लेकर एक तक जाऊँ, यहाँ पर मैं वैल्यू बढ़ा रहा हूँ, एक एक करके चार तक पहुँच रहा हूँ और यहाँ पर मैं घटा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमारे केस में जो लॉजिक मेरे को लगेगा, जो मेरे को सूटेबल लगेगा, वो क्या लगेगा कि मैं रो की वैल्यू पहले चार लूँ, फिर तीन लूँ, फिर दो लूँ, फिर एक लूँ। ऐसा क्यों कर रहा हूँ, घटा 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 के चार बार रो प्रिंट क्यों करवा रहा हूँ? क्योंकि मेरा जो कॉलम है वो डायरेक्टली रो की वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है। यहाँ पर जहाँ पर अगर मैं यहाँ पर आर की वैल्यू चार ले लेता हूँ, चार से स्टार्ट करी तो पहले स्टार्टिंग में क्या होगा, स्टार्टिंग में आर की वैल्यू चार होगी तो कॉलम कितने प्रिंट कराऊंगा, चार। फिर घट जाएगी वैल्यू, तीन हो जाएगी, तो कॉलम कितने प्रिंट कराऊंगा, तीन। तो यहाँ पर देखिए पैटर्न देख रहे हैं। और फिर देखिए फिर से आर की वैल्यू घट जाएगी, दो हो जाएगी, तो फिर मैं कॉलम कितने करवा लूंगा, दो करवाऊंगा। तो वही चीज़ तो हो रही है। तो यहाँ पर मैं क्या करूंगा, इस लॉजिक का यूज करूंगा, उसके हिसाब से अपने कोड को क्रिएट करूंगा। मैंने क्रिएट कर रखा है, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये कोड मैंने क्रिएट कर रखा है, ये इससे पहले वाला कोड है, इसमें थोड़ा सा मॉडिफाई करूंगा मैं। क्यों कर रहा हूँ मॉडिफाई ये मैंने आपको बता दिया। तो सबसे पहले एन से आई की वैल्यू एन से चलेगी, कब तक चलेगी, जब तक वन से या वन के बराबर ना हो जाए, तो आई की वैल्यू मुझे घटानी पड़ेगी, ठीक है। और ये इफ का लूप मैंने कल बताया था, इसकी ज़रूरत अब नहीं पड़ेगी, इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है। और जे की वैल्यू कहाँ तक चलानी है मुझे, जे की वैल्यू, जे की वैल्यू टोटली डिपेंड कर रही थी मेरी रो पे, तो मैं यहाँ जे की वैल्यू वन से तो स्टार्ट कराऊंगा, लेकिन कहाँ तक चलाऊंगा, एन तक, क्योंकि एन क्या है, रो को डिपेंड कर रहा है। पहले चार थी, फिर दो, फिर तीन, फिर एक, ठीक है। और फिर मैं जे को प्लस प्लस करवा रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मुझे क्या करवाना था, सिंपल सी आउट एस्ट्रिक स्टार, और यहाँ पर सेमीकोलन लगा लेंगे। सॉरी यहाँ पर थोड़ा मैं एन लिख दिया मैंने, यहाँ पर आई लिखूंगा, ठीक है। आई की वैल्यू जो स्टार्टिंग में वैल्यू होगी, आई की वैल्यू स्टार्टिंग में चार होगी तो जे भी चार बार प्रिंट होना चाहिए, जो मैंने आपको बताया था। मैंने यहाँ पर एन लिख दिया गलती से। इसको मैं रन करता हूँ, नंबर और रो मुझसे पूछ रहा है, मैंने चार डाला, तो इस तरह से हमारा देखिए पैटर्न क्रिएट हो गया, आ गया काफ़ी ईजिली। अब देखिए हमारा जो दूसरा पैटर्न था उसको समझते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्रिएट करने की कोशिश करेंगे। दूसरा पैटर्न मैंने आपको क्या बताया कि मैं इस तरह का एक पैटर्न क्रिएट करना चाहता हूँ, और ये पैटर्न आपके, ये आपके जॉब के रिटर्न एग्जाम में डायरेक्ट आपसे पूछे जाते हैं। पैटर्न आपको दे दिया जाता है बनाने के लिए, बनाने के लिए, और आपको वो बनाना होता है, ठीक है। वो किसी तरह का पैटर्न दे सकता है, आपको लॉजिक समझना होगा उससे पहले। तो यहाँ पर देखिए मैं किस तरह का करवाना चाहता हूँ, जैसे चार स्टार आ गए, इस तरीके से मैं पैटर्न को क्रिएट करना चाहता हूँ। तो देखिए इस पैटर्न को समझने के लिए मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक बॉक्स क्रिएट कर लेता हूँ।
तो यहाँ पर आप देखें, अगर मैं इसको रो मानता हूँ, ये रो वन है, टू है, थ्री है, फोर है, ये कॉलम है हमारा वन टू थ्री फोर। तो अगर आप देखें वन वन पे मुझे वैल्यू मिली है, रो वन पे कॉलम वन पे, और यहाँ पर पेन चेंज कर लेता हूँ मैं, रो वन पे कॉलम टू पे, रो थ्री पे कॉलम थ्री पे, और रो वन पे कॉलम फोर पे, इस तरीके से वैल्यू। कहाँ कहाँ वैल्यू नहीं मिल रही है, इस जगह पे वैल्यू नहीं मिल रही है, ठीक है। अब देखिए मुझे ये पैटर्न प्रिंट करवाना है तो मुझे इस पोजीशन से जहाँ मैंने सर्किल लगाया इस पोजीशन से बगल में जाना पड़ेगा स्टार में, तो यहाँ पर मुझे स्पेस को इंक्लूड करना पड़ेगा। किसको इंक्लूड करना पड़ेगा? स्पेस को, ठीक है, क्योंकि स्पेस हटाऊंगा तभी तो उसके नीचे डायरेक्ट आ पाऊंगा, तो स्पेस यहाँ पर लगाऊं, मतलब इस जगह पर जहाँ मैंने सर्किल लगाया वहाँ मुझे क्या करना पड़ेगा, स्पेस को ऐड करना पड़ेगा। अब मेरे को ये देखना है कि मुझे स्पेस कहाँ ऐड करना है। तो यहाँ पर आप देखें अगर जहाँ पर कॉलम की वैल्यू, कॉलम की वैल्यू कम है रो से, देखिए यहाँ पर क्या है, इस केस में क्या है, क्योंकि यहाँ पर तो कम किसी में नहीं है, सब में बराबर। जैसे यहाँ पर आर की वैल्यू वन है, वन है, कॉलम की वैल्यू कितनी है यहाँ पर वन है, यहाँ कितनी है वन है, टू है, यहाँ वन है, थ्री है, यहाँ वन है, फोर है। तो हर केस में क्या है कि रो की वैल्यू जो है वो कम है, ठीक है, कॉलम की वैल्यू कहीं पर भी कम नहीं है। लेकिन इस केस में क्या है, सेकंड वाली रो में, सेकंड वाली रो में, सेकंड वाली रो में कॉलम कितना है, वन है। तो यहाँ पर देखिए रो बड़ी है, कॉलम छोटा है, तो उस वहीं पर स्पेस ऐड हो रहा है। फिर इसके बाद ये वाली पोजीशन में जहाँ स्टार है, यहाँ पर क्या है देखिए रो टू है, कॉलम भी टू है, तो इक्वल है यहाँ पर। तो स्पेस कहाँ पर ऐड हो रहा है, सिर्फ वहीं पर ऐड हो रहा है जहां पर कॉलम की वैल्यू क्या है, कॉलम की वैल्यू कम है रो से, तो मैं वहां पर स्पेस ऐड करा सकता हूँ। स्पेस ऐड कराना है मुझे इस जगह पे जहां पर कॉलम की वैल्यू कम है रो में, ठीक है, और बाकी जगह क्या करूंगा मैं, स्टार को ऐड करा दूंगा। तो सिंपल लॉजिक समझ समझ गए होंगे आप। सिर्फ स्पेस कहाँ पर ऐड करवाना है, जहां पर हमारा रो की वैल्यू कम हो, वरना बाकी जगह हम लोग स्टार ऐड करवा देंगे। तो वही लॉजिक मैं यहाँ पर लगाऊंगा। सबसे पहले सिंपल सा वही हमारा लूप चलेगा, आई की वैल्यू वन से स्टार्ट होगी, कहाँ तक चलेगी, एन तक, जहाँ तक यूजर जाएगा, रो उतनी होंगी, फिर रो इंक्रीमेंट होंगी, ठीक है। फिर जे में आएंगे हम, जे की वैल्यू क्या होगी, जे की वैल्यू वन से ही स्टार्ट होगी, कहाँ तक चलेगी, एन तक चलेगी, ठीक है। क्योंकि क्यों चलेगी चार से लेकर चार तक, क्योंकि देखिए जो मैंने बॉक्स बनाया था इधर चार बाई चार का, तो यहाँ पर देखिए रो की वैल्यू ये है, रो चार बार चलेंगी तो कॉलम भी चार बार चलनी है, ठीक है, चार बार चलना है। क्यों चलना है चार बार, तभी तो मैं यहाँ पर स्पेस ऐड कराऊंगा जहाँ पर मुझे स्पेस ऐड करवाना है वहां पर, तभी तो यहाँ पर स्पेस ऐड कराऊंगा, बाकी जगह स्टार था। अगर मैं सिर्फ अभी रन कराता हूँ, सिंपल नंबर ऑफ रो डाली चार, तो यहाँ पर चार क्या हुआ इस तरीके से मिला। लेकिन मुझे यहाँ पर क्या करना है, मुझे पता है कि जहाँ पर रो कम है वहां पर मुझे इस जगह पे, इस जगह पे, इस जगह पे, इस जगह पे स्पेस ऐड करवाना है। तो मैं यहाँ क्या कर दूंगा, सिंपल कंडीशन लगा दूंगा।
कंडीशन क्या होगी मेरी कि मेरी जो यहाँ पर कॉलम की वैल्यू रो से कम हो, तो वही चीज़ करेंगे। सबसे पहले लिखेंगे इफ जहाँ पर रो कितना है, रो रिप्रेजेंट कर रहा है जे को, जे की वैल्यू जहाँ आई से कम होगी वहां मुझे क्या करवाना है, सिंपल सी आउट, सी आउट क्या करा दूंगा, स्पेस ऐड करवा दूंगा, वरना एल्स हम लोग क्या करेंगे, स्टार को प्रिंट करवा देंगे इधर। यहाँ पर से मैं स्पेस हटा दे रहा हूँ, इसको मैं यहाँ पर से रन करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर नंबर ऑफ रो पूछी चार, तो इस तरह का हमारा पैटर्न आया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी कंजेस्टेड आ गया, तो यहाँ पर मैंने एक स्पेस दिया, तो यहाँ पर भी मुझे एक और स्पेस देना पड़ेगा ऊपर, ठीक है। इसको मैं रन करता हूँ, चार दबाऊंगा इस तरीके से, तो ये देखिए ये हमारा पैटर्न निकल के आ गया, तैयार होकर आ गया। तो आज के वीडियो में हमने सीखा एक और पैटर्न के बारे में, उसके लॉजिक के बारे में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको प्रैक्टिस कीजिए घर में, ठीक है। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you watching, good bye, take care.